इस फिल्म की शूटिंग भी शुरू हो चुकी है लेकिन अभी तक फिल्म की लीडिंग लेडी को फाइनल नहीं किया गया है अब खबरे आ रही है कि इस फिल्म में शारुक के साथ अनुषका शर्मा को कास्ट किया जा सकता है वैसे इस से पहले इस रोल के लिए दीपिका और आलिया का भी नाम सामने आया था लेकिन दोनों ने इस फिल्म से कन्नी काट ली है इसलिए अब इस रोल के लिए अनुषका शर्मा को लिया जा सकता है फिल्म में केटरीना को पहले ही साइन कर लिया गया है अगर अब शारुक केटरीना और अनुषका एक ही फिल्म में साथ नजर आते हैं तो लोगों को जब तक है जान की याद जरूर आएगी खैर अब देखना दिल्चस्प होगा कि क्या अनुशका इस फिल्म के लिए फाइनल हो पाती है या नहीं अगर ऐसा होता है तो ये तीनों एक बार फिर से बॉक्स ओफिस पर धमाल मचा सकते हैं झील्जशक्स पर सकते हैं